नमस्कार किसान दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel में। आज हम बात करेंगे लहसुन की फसल में Cultar के प्रयोग के बारे में। अगर आप लहसुन की फसल में Cultar का प्रयोग करने जा रहे हैं या करना चाह रहे हैं तो यह वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। इस वीडियो में हम आपको पूरी जानकारी देंगे कैसे आपको प्रयोग करना है, कौन सा समय इसके लिए बेस्ट रहता है, कितनी मात्रा में प्रयोग करना चाहिए और लहसुन की फसल में इसके प्रयोग करने से कितना बेनिफिट्स आपको होगा, उपज बढ़ेगी या नहीं बढ़ेगी और कितना खर्च लगेगा, सारी जानकारी आपको हम इस वीडियो में बता देंगे। वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं या वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिख रहे लाल कलर के सब्सक्राइब बटन को टच करके सब्सक्राइब कर लीजिए और पास में बने घंटी के निशान को भी ऑल पर सिलेक्ट कर दीजिए ताकि खेती और बागवानी से जुड़ी सारी इन्फॉर्मेशन आपको समय समय पर मिलती रहे। लहसुन की फसल में वैसे तो हम अन्य कई सारी उर्वरकें देते हैं जो काफ़ी अच्छा लाभ देती हैं, लेकिन अगर मेरी राय आप माने तो उसमें जो उर्वरकें आप देते हैं उनके साथ में अगर आप सिंगल सुपर फास्फेट का प्रयोग करते हैं तो उसका रिजल्ट काफ़ी अच्छा रहता है। सिंगल सुपर फास्फेट जो रहती है जिसमें फास्फोरस की मात्रा काफ़ी अच्छी होती है, इसमें सल्फर भी आपको मिल जाती है और कैल्शियम भी, कैल्शियम 21% मिल जाती है और सल्फर 11% मिल जाती है। सभी वीडियो में हम आपको बताते हैं कि लहसुन की फसल में मैक्सिमम आपको 2 बार सिंगल सुपर फास्फेट का प्रयोग करना है। अगर आप कम से कम प्रयोग करना चाहते हैं तो एक बार आप अपनी फसल में जरूर इसका प्रयोग करें, जिससे कि आपकी जो फसल है ग्रोथ अच्छे से करेगी और उत्पादन बढ़ने के काफ़ी ज़्यादा चांस बढ़ जाएंगे। अब हम किसान दोस्तों बात करते हैं Cultar के बारे में। Cultar में क्या होता है, Cultar में पैक्लोब्यूटाजोल 23% SC form में होता है। इसका काम क्या रहता है, पौधे की अतिरिक्त वृद्धि को रोकना। ये हमें तब प्रयोग करना चाहिए जब हमारी फसल की एल्डिंग की अवस्था हो। यूँ समझ लीजिए कि आपकी फसल जब 35 से ऊपर हो जाती है, 35 दिन के, यानी कोई भी फसल कोई बुआई की हो या रोपाई की हो, 35 दिन के ऊपर हो जाए या फिर फल आने की अवस्था में हो, तब उसमें हमें क्या करना रहता है, इसका प्रयोग करना होता है। जैसे कि आप लहसुन की फसल में इसका प्रयोग कर रहे हैं तब जब कंदों का आकार बनना शुरू हो जाए, जैसा कि 40 दिन की या 35 दिन की अवस्था में कंदों का आकार बढ़ना शुरू हो जाता है। इस समय क्या रहता है, अगर हम इसका प्रयोग करते हैं तो ऊपरी जो पौधे की वृद्धि होती है वो ना हो करके और नीचे कंदों का आकार अच्छा होने लगता है, जिससे हमारी उपज अच्छी होती है, कंद काफ़ी बड़े होते हैं। अगर हमारे पौधे की ऊपरी वृद्धि कम होगी तो जो उसका अतिरिक्त जो भोजन वो बनाएगा, जो उसे पोषक तत्व मिलेंगे, वो उसके पौधे में ना लग करके, उसके पत्तियों में ना लग करके उसकी एल्डिंग में जाते हैं, जिससे उत्पादन काफ़ी अच्छा बढ़ जाता है। और साथ ही हमारे पौधे की इम्यूनिटी बूस्ट करता है, यानी रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाता है, जिससे जो कीट लगने वाले होते हैं वो नहीं लगते और फंगस वाले जो छोटे मोटे रोग होते हैं उनके प्रति भी सहनशील बनाता है और इन रोगों से आपकी फसल को बचाता है। तो इसका प्रयोग अगर आप लहसुन की फसल में करना चाहते हैं तो 35 दिन की ऊपर जब आपकी फसल हो जाए, यानी 40 दिन की हो, तब भी आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। इसके डोज की बात की जाए तो 4 से 5 ml प्रति 15 लीटर वाली टंकी में मिलाकर आप इसको प्रयोग में ला सकते हैं।
इसको आप इसी डोज से प्याज में प्रयोग कर सकते हैं, आलू में और मूंगफली में प्रयोग कर सकते हैं। इसको अगर आप ऑनलाइन खरीदना चाहते हैं तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, वहां से जाकर के आप खरीद सकते हैं। 50 ml की जो बोतल है वो आपको 390 या 400 के बीच में पड़ जाएगी। तो यानी जो अगर खर्च की बात की जाए तो एक एकड़ में आपको 400 रुपये का खर्चा लगेगा। तो दोस्तों ये सारी जानकारी थी लहसुन की उपज बढ़ाने के लिए आपको Cultar कैसे प्रयोग करना है, Cultar के क्या क्या फ़ायदे होते हैं, हमने आपको पूरी जानकारी दी है। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।